तुम सब एक्साइटेड हो? मुझे बस एक बात कहनी थी। मैंने सुना है तुम और तुम्हारा ये ग्रुप लगातार फेई को परेशान कर रहे हैं। लेकिन उससे दूर रहो, ओके?
मुझे नहीं पता था तुम इतना नीचे गिर जाओगे। बाय। हे विनाशकारी शक्तियाँ, मेरी आवाज़ सुनो विनाशक। इस धरती से प्यार के नाशक।
यहाँ कुछ तो गड़बड़ है।
मिस CUPID.
मुझे रोकने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई?
फ़िल्म की शुरुआत में साइकी और CUPID के प्यार की कहानी के बारे में बताया जाता है कि कैसे इन दोनों में CUPID की माँ वीनस आ जाती है और वह साइकी को CUPID से अलग होने के लिए कहती है। लेकिन साइकी वीनस के सामने गिड़गिड़ाने लगती है। तो वीनस साइकी के सामने तीन नामुमकिन शर्तों को रखती है कि ना तो साइकी इन शर्तों को पूरा कर पाएगी और ना ही वह CUPID से मिल पाएगी। साइकी इन शर्तों को पूरा तो कर लेती है, लेकिन वह बिल्कुल कमज़ोर पड़ जाती है और CUPID के महल तक पहुँचने से पहले ही गिर जाती है। जब CUPID को साइकी के इस कठोर परिश्रम के बारे में पता चलता है तो वह साइकी को अपने साथ ले जाता है और उसकी उंगली में एक तीर को छुपाता है, जो CUPID के पास जल्दी ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए रखा था। लेकिन इस तीर को चुभाने से साइकी के शरीर में उल्टा असर पड़ता है, क्योंकि CUPID की माँ ने इसके तीर में जहर लगा दिया था और इसके कारण साइकी की मौत हो जाती है। इस घटना के बाद CUPID अपनी माँ और पिता से नफरत करने लगता है और पूरे शहर में तबाही मचाने लगता है। जब CUPID को प्यार नहीं मिला तो इसने सभी प्यार करने वालों को अलग कर दिया और CUPID मृत्युलोक में जाकर शैतान बन जाता है। सही तरीका इस्तेमाल करके धरती के लोग CUPID को अपनी मदद के लिए और प्यार करने वालों को तबाह करने के लिए बुला सकते हैं। अब फ़िल्म में दिखाया जाता है कि वैलेंटाइंस डे के दिन रेस्टोरेंट में शादीशुदा आदमी कॉल एक लड़की को अपने प्यार का इजहार करता है और यह अपनी बेशुमार दौलत के अनेक किस्से सुनाता है ताकि कॉल लड़की को इम्प्रेस कर सके। फिर लड़की कॉल को दो मिनट रुकने के लिए कहकर वॉशरूम में चली जाती है। तभी कॉल अपने मोबाइल को देखता है, जिसमें इसकी बेटी सैंडी की बारह मिस कॉल होती है। इतने में यहाँ पर सैंडी आ जाती है। इधर वॉशरूम में लड़की अपनी दोस्त से कॉल का छुटकारा पाने का उपाय पूछती है और लड़की यहाँ से कॉल को बिना बताए भाग जाती है। सैंडी कॉल से माफ़ी मांगती है, लेकिन कॉल कुछ समझ नहीं पाता। असल में कॉल सैंडी की माँ से झगड़ा करके यहाँ पर आया हुआ था। तो कॉल सैंडी से माफ़ी माँगता है और सैंडी की बातों को सुनने लगता है। तभी सैंडी को यहाँ पर टीवी में चल रहे हृदय के वीडियो की आवाज़ सुनाई देती है, जिससे सैंडी डरकर CUPID के बारे में बताती है। तो कॉल इसे बाहर ले जाता है और इसकी कोई बात नहीं सुनता, क्योंकि कॉल समझ रहा है कि सैंडी ने कोई नशा किया है, इसलिए सैंडी यहाँ वहाँ की बातें कर रही है। इतने में यहाँ पर वही लड़की आ जाती है और वह इसकी बेटी के बारे में पूछती है। तभी लड़की की आँख में एक तीर लग जाता है और वह मर जाती है। कॉल डरकर ऊपर की तरफ़ देखता है तो इसे उड़ता हुआ एक शैतान दिखाई देता है। इस शैतान का नाम ही CUPID है। सैंडी कॉल को लेकर यहाँ से भागने लगती है और ये लोग भागते भागते एक जंगल में आ जाते हैं। कॉल इसके बारे में पूछता है तो सैंडी बताती है कि इसने ही CUPID को अपना काम करवाने के लिए बुलाया था, क्योंकि कॉल अपनी पत्नी को छोड़कर भाग आया था। फिर कॉल सैंडी से उसकी माँ के बारे में पूछता है तो सैंडी बताती है कि उसे भी CUPID ने मार दिया है। इतने में यहाँ पर CUPID आ जाता है और वह कॉल के पैरों में तीर मार देता है। फिर CUPID सैंडी की आँख को भी तीर में घोंप देता है और यह कॉल के हृदय को निकाल लेता है। अब दिखाया जाता है कि एक लड़की काले जादू की किताब से मंत्र को पढ़ती है और यह उस किताब से अपने प्रोफेसर को बुलाकर इससे प्यार करने को मजबूर करने के लिए कहती है। इस लड़की का नाम फे है। फिर फे उन फ़ोटो को जला देती है। वैलेंटाइंस डे के दो दिन पहले फे के कॉलेज को दिखाया जाता है, जिसमें प्रोफेसर जॉन मैडम स्ट्रीक को वैलेंटाइंस डे की पार्टी के लिए इनवाइट कर रहे होते हैं। तभी एक मिस आकर बताती है कि प्रोफेसर जॉन की स्टूडेंट ने अपने बालों में चिंगम लगा ली है। इधर लेडीज़ टॉयलेट में फे का दोस्त मैट उसके बालों से चिंगम को निकाल रहा है। तभी यहाँ पर प्रोफेसर जॉन आ जाता है। तो मैट यहाँ से चला जाता है। इतने में बाहर एलिस आ जाती है। प्रोफेसर जॉन फे से पूछता है कि क्या तुम्हें एलिस और उसकी सहेलियाँ परेशान कर रही है? लेकिन फे कुछ नहीं बताती। तो प्रोफेसर यहाँ से चला जाता है। बाहर आकर प्रोफेसर एलिस के ऊपर बहुत नाराज़ होता है। तब भी एलिस प्रोफेसर की बात नहीं मानती और यहाँ से चली जाती है। फिर क्लास में आकर प्रोफेसर इनको पढ़ाने लगता है। फे मैट से बताती है कि उसका जादू प्रोफेसर के ऊपर काम कर रहा है, लेकिन मैट इसकी बातों में कुछ ध्यान नहीं देता। इधर एलिस अपनी बातों में मस्त होती है तो प्रोफेसर एलिस से अभी पढ़ाया हुआ पूछने लगता है, लेकिन एलिस इसका जवाब नहीं दे पाती। तो क्लास के सभी स्टूडेंट हंसने लगते हैं और फे को हंसता देखकर एलिस उसके ऊपर गुस्सा हो जाती है। तभी एलिस प्रोफेसर के मोबाइल को उठाकर अपने दोस्तों के पास जाती है और उनसे फे का नंबर पूछती है। छुट्टी होने पर फे अपने घर आती है और फे घर पर एलिस के पिता को देखती है, जिससे फे को बहुत दुख होता है, क्योंकि इसकी वजह से एलिस हमेशा फे के ऊपर गुस्सा होती है। फे की माँ इसे बहुत समझाती है। तभी फे के मोबाइल में मैसेज आता है, जो प्रोफेसर जॉन के नंबर से आया हुआ है। मैसेज को देखकर फे बहुत खुश होती है। फिर प्रोफेसर फे की फ़ोटो को माँगता है तो फे अपनी फ़ोटो को सेंड कर देती है। असल में इस चैट को एलिस और उसकी सहेलियाँ कर रही हैं, क्योंकि एलिस फे से अपनी बेइज्जती का बदला लेना चाहती है। अगले दिन कॉलेज में फे अपनी रैक में एक लेटर को देखती है, जिसमें प्रोफेसर जॉन शाम को फे से मिलना चाहता है और गुलाब को देखकर फे बहुत खुश होती है। तभी उधर मैट आता है और फे को ऐसा करने से मना करता है, बल्कि अपने साथ वैलेंटाइंस डे की पार्टी में चलने के लिए कहता है। इधर एलिस और उसका ग्रुप पार्टी की तैयारी कर रहे होते हैं, तभी यहाँ पर मैडम स्ट्रीक आ जाती है। वो एलिस को मना करती है कि वह फे को परेशान ना करे, लेकिन एलिस मैडम स्ट्रीक की भी बात नहीं मानती तो मैडम एलिस को वैलेंटाइंस डे की पार्टी नहीं करने देंगी। इतना कहकर मैडम वहाँ से चली जाती है। तभी फे प्रोफेसर जॉन को आने का मैसेज करती है। तो ये लोग फे के पीछे पीछे जाते हैं, फिर फे प्रोफेसर के रूम में गुलाब लेकर पहुँच जाती है और उसको किस करती है, जिसका वीडियो एलिस बना लेती है। प्रोफेसर फे को ऐसा करने से मना करता है तो फे रोते हुए यहाँ से चली जाती है। फिर एलिस उस वीडियो को इंटरनेट पर डाल देती है। यहाँ पर प्रोफेसर जॉन मैडम स्ट्रीक को फे के बारे में बताता है। फिर फे यहाँ आकर काले जादू की किताब को देखती है, जिसमें इसे CUPID के बारे में पता चलता है। अब वैलेंटाइंस डे के दिन प्रोफेसर इनको पढ़ा रहा होता है, तभी सभी बच्चे हंसने लगते हैं। वीडियो देखकर फे यहाँ से भाग जाती है और रूम में आकर अपनी फ़ोटो को देखती है। तो ये एलिस को ज़ोर से थप्पड़ मारती है और यहाँ से भागकर साइंस लैब में आ जाती है। फिर यह CUPID को बुलाने वाली सामग्री को निकालती है और मंत्र को पढ़ने लगती है। तभी यहाँ पर अंधेरा हो जाता है और शैतान आकर फे से काम करने के लिए पूछता है। तो फे कॉलेज में मौजूद सभी लोगों को खत्म करने के लिए कहती है। तो शैतान यहाँ पर CUPID को भेजता है और फे से अगले 24 घंटे में सभी लोगों को खत्म करने का वादा करता है। इधर कॉलेज का प्रिंसिपल एलिस को इस हरकत के लिए सजा देता है कि वैलेंटाइंस डे की पार्टी नहीं होगी और तुम्हें ही पूरा डेकोरेशन निकालना पड़ेगा। इधर बाथरूम में एलिस की दोस्त लीना आती है, तभी इसे यहाँ पर कुछ आवाज़ सुनाई देती है। तो ये गेट के नीचे झाँक कर देखती है। इसे बाहर किसी आदमी के पैर दिखाई देते हैं, जिससे यह डरकर अपने पैरों को ऊपर कर लेती है और गेट के होल से बाहर की आवाज़ सुनने लगती है। बाहर से CUPID इसके कानों में तीर मार देता है तो लीना बाहर निकल आती है। फिर CUPID इसके पेट में दिल के निशान बना देता है। इधर प्रिंसिपल फे को भी डेकोरेशन निकालने की सजा देता है। फिर वहाँ जाकर फे मैट को देखती है। मैट फे से उसकी मदद करने के लिए कहता है। फिर मैडम स्ट्रीक सभी बच्चों को डेकोरेशन निकालने के लिए कहती है, लेकिन एलिस डेकोरेशन को नहीं निकालती और फ़ोन पर अपने बॉयफ्रेंड से बात करने लगती है, जिससे मैडम स्ट्रीक बहुत गुस्सा हो जाती है। एलिस कॉलेज से जाने लगती है तो मैडम स्ट्रीक सारी बात प्रिंसिपल को बता देती है, जिससे प्रिंसिपल जाकर एलिस को रोकता है, लेकिन एलिस नहीं मानती और कॉलेज से भागने लगती है, क्योंकि बाहर इसका बॉयफ्रेंड इंतज़ार कर रहा है। एलिस उसकी कार में बैठकर यहाँ से जाने लगती है तो प्रिंसिपल आकर इनकी कार के आगे खड़ा हो जाता है। एलिस अपने बॉयफ्रेंड को कार स्टार्ट करने के लिए कहती है, लेकिन इसकी कार स्टार्ट नहीं होती। तभी इन्हें आसमान के ऊपर उड़ता हुआ CUPID दिखाई देता है, जो प्रिंसिपल की आँख में तीर मार देता है, जिससे प्रिंसिपल की आँख फूट जाती है। तो ये दोनों यहाँ से भागते हैं, लेकिन CUPID एलिस के बॉयफ्रेंड को भी तीर मार देता है। तो मैडम स्ट्रीक इनको कॉलेज के अंदर बुलाती है और सभी बच्चों को इसे अस्पताल ले जाने के लिए कहती है। फिर मैडम जाकर प्रोफेसर के फ़ोन से पुलिस को फ़ोन लगाती है, लेकिन किसी को फ़ोन नहीं लगता। प्रोफेसर इसके हाथ में लगे खून के बारे में पूछता है। इधर बच्चों का भी फ़ोन नहीं लगता और इस लड़के के शरीर में धीरे धीरे तीर का जहर फैलता जा रहा है। तभी एलिस बताती है कि CUPID ने प्रिंसिपल को भी मार दिया है। यह सुनकर फे बाहर आ जाती है तो मैट फे से इस बारे में पूछने लगता है, लेकिन फे कुछ नहीं बताती। तभी यहाँ पर प्रोफेसर आ जाता है और लड़के के शरीर को देखने लगता है। अब इसकी नसों से खून बाहर निकलने लगा था तो प्रोफेसर सभी बच्चों को यहाँ से जाने के लिए कहता है। मैट इधर भी फे से उस बारे में पूछता है, लेकिन अब भी फे कुछ नहीं बताती। फिर ये लोग मिस के साथ एक हॉल में आ जाते हैं और थोड़ी देर में यहाँ की लाइट चली जाती है। फिर बोर्ड में हृदय की धड़कन का वीडियो चलने लगता है। तभी यहाँ पर फे और मैट आते हैं और अपने पीछे CUPID को देखते हैं तो सभी लोग यहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन CUPID इनकी मिस को तीर मार देता है। फिर ये मैट को भी तीर मार देता है, जिससे सभी लोग छुप जाते हैं। इधर एलिस साइंस लैब में जाकर काले जादू की किताब देखती है। दूसरी तरफ़ फे और मैट बाथरूम में छुपे हुए हैं। तभी इन्हें किसी के आने की आवाज़ सुनाई देती है, जिससे ये डरने लगते हैं। फिर यहाँ पर प्रोफेसर आकर इनको साइंस लैब में ले जाते हैं। यहाँ पर आकर एलिस मैडम को फे के काले जादू के बारे में बताती है और वह यहाँ से जाने लगती है। लेकिन बाहर का गेट बंद होने से ये फिर उसी हॉल में आ जाती है। तभी इस लड़के की पीठ में CUPID तीर मार देता है, जिससे एलिस यहाँ से भाग जाती है और बाथरूम में आकर अपनी सहेली को मरा हुआ देखकर एलिस बहुत डर जाती है। इधर फे प्रोफेसर को CUPID के बारे में सब कुछ बताती है कि 24 घंटे खत्म होने के बाद CUPID यहाँ से चला जाएगा। फिर फे प्रोफेसर के साथ में एलिस को ढूँढने लगती है और तभी इन्हें मैडम के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है, जिससे सभी लोग वहाँ पर पहुँच जाते हैं। यहाँ पर CUPID मैडम स्ट्रीक को मारने ही वाला था कि तभी फे किताब से काले जादू के मंत्र को पढ़ती है, जिससे वहाँ पर शैतान आ जाता है और इससे फे ये सब अभी खत्म करने के लिए कहती है। तो शैतान इससे कहता है कि तुम्हें अपनी जान देनी होगी। तभी एलिस शैतान की आँखों में देख लेती है तो शैतान इसके सामने आ जाता है और CUPID एलिस को भी तीर मार देता है। फिर पूरे 24 घंटे हो जाते हैं तो यहाँ पर सभी जगह लाइट आ जाती है और शैतान भी यहाँ से चले जाते हैं। अब मैडम स्ट्रीक मैट को इलाज कराने के लिए हॉस्पिटल ले जाती है।
Thanks for watching. Like, comment and subscribe. Hurry up.